विदेश में पढ़ाई करने के लिए ऑफ कोर्स हमने काफ़ी पॉइंट्स के बारे में बात की कि क्या इसका एडवांटेज क्या है, आपके जो बच्चे की क्रिएटिविटी है वो कैसे निखरती है और जब वो वापस पढ़ाई करके भारत आएगा या आएगी तो वो एक डिफरेंट पर्सनालिटी ही होगी। अप्लाई कब करें? क्योंकि अगर जैसे जून का टाइम है, किसी ने अब मन बना लिया हमारा शो देखने के बाद कि हाँ ये तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, क्या उसके पास अभी भी टाइम है कि वो एक अच्छी फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं?
डेफिनेटली फॉरेन में एडमिशन जो है वो सिर्फ एक बार नहीं होता है, वो मल्टीपल इनटेक्स होती हैं। तो जो सबसे कॉमन और सबसे पॉपुलर इनटेक है वो फॉल, जो कि हम अगस्त या सितंबर मंथ्स में होती है। उसके बाद आपकी आती है स्प्रिंग इनटेक, जो कि जनवरी और फरवरी के टाइम पे होता है। एक समर इनटेक भी होती है जो कि अप्रॉक्सीमेटली आपकी मई या जून टाइम पे होती है। तो जो स्टूडेंट्स अगर उन्होंने अभी जून में अगर अपना मन बनाया है, कुछ ऐसी universities और कंट्रीज़ हैं जहाँ पे आप अभी भी अप्लाई करके सितंबर में जा सकते हैं। नहीं तो अगर आप चाहते हैं एक अच्छी और टॉप यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हैं तो थोड़ा सा इंतज़ार करके आप जनवरी वाले टाइम पे भी जा सकते हैं। तो पूरा एक साल वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, तीन चार महीने आपके अलग से लगेंगे, बट आप एक अच्छी यूनिवर्सिटी में जा सकते हैं। तो एक अच्छी बात यह है कि सिर्फ एक इंटेक नहीं है, मल्टीपल इंटेक्स हैं। अगर आप कभी भी एक इंटेक मिस कर देते हैं तो दूसरा इंटेक का ऑप्शन आपके पास डेफिनेटली ओपन रहता है।
और मेरे ख्याल से एक बैलेंसिंग भी हो जाती है, जैसे कोई यहाँ पर कॉलेज में है, अंडर ग्रेजुएशन कोर्स किसी स्टूडेंट्स का स्टूडेंट का चल रहा है, तीन साल का कोर्स है, फिर वो अपना टाइमिंग उससे मैच करके किसी फॉरेन इंस्टीट्यूट में एडमिशन ले सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, हमारे यहाँ पे जैसे एजुकेशन सिस्टम जो भी है, चाहे आप स्कूल कहें या कॉलेज कहें, हमारा मई जून के आसपास सारे रिजल्ट्स आते हैं। तो approximately September is the best time जहाँ पे आप अपना एजुकेशन स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन उसके बाद भी आप जनवरी और डिफरेंट इंटेक्स में आप डेफिनेटली जा सकते हैं आराम से।
और मेरे ख्याल से वो एक टाइम भी होगा प्रिपरेशन का जो आपको एक बाकी एंट्रेंस टेस्ट देने होते हैं किसी फॉरेन एजुकेशन के लिए, या कोई लैंग्वेज कोर्स आप करना चाहते हैं फॉर दैट मैटर किसी ऐसी कंट्री के लिए जहां पर वहां की लैंग्वेज आपको जानना जरूरी है, वो प्रिपरेशन टाइम आप उस गैप टाइम में कर सकते हैं, आपका टाइम भी अच्छे से यूटिलाइज हो जाएगा।
डेफिनेटली।
अब अप्लाई कैसे करें? हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में किसी को मन है पढ़ने का है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में, कनाडा जाना है, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड जाना है, चूज कैसे करें और उसके बाद प्रोसीजर स्टेप बाय स्टेप क्या होगा कि हाँ मुझे अब यहां से शुरुआत करनी है।
देखिए, सबसे पहले तो ये ज़रूरी है कि आप अपने ऑप्शंस को रिसर्च करें। आप ये देखें कि कौन सी कंट्री में जाना है, कौन से कोर्स में जाना है और कौन सी यूनिवर्सिटी में जाना है। हर एक कंट्री और हर एक यूनिवर्सिटी का एक प्रोसेस थोड़ा सा डिफरेंट होता है। अगर आप हार्वर्ड की बात करते हैं तो डेफिनेटली टॉप स्टडी डेस्टिनेशन है। उसके लिए आपको अपने एग्जाम्स कोर्स जो हमने बात करी, आपको अपने एंट्रेंस एग्जाम्स देने हैं, आपको उसके साथ साथ में अपनी प्रोफाइल बहुत अच्छी बनानी है जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो डिफरेंट स्टेप्स हैं जो आप ले सकते हैं किसी भी टॉप यूनिवर्सिटी में जाने के लिए। बट साथ ही में सबसे पहले जो हमेशा आपको करना चाहिए, एक रिसर्च करें फिर अपने आप को एनालाइज कीजिए कि आपके पास क्या क्या ऑप्शंस हैं, आपको क्या क्या चीज़ें प्रोफाइल में करनी है। अगर आप कहते हैं मुझे लीडरशिप क्वालिटीज़ चाहिए, मुझे अगर टीम स्पिरिट चाहिए, तो आप उसकी उस चीज़ पे भी काम करें ज़रूर। तो एक ओवरऑल प्रोफाइल बनाएं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनके पास कम्युनिटी सर्विस लैकिंग होता है, तो कम्युनिटी सर्विस में आप इन्वॉल्व हों, आप वो काम कीजिए। तो वो एक एस्पेक्ट है जहाँ से आप करते हैं। साथ साथ में आप जब कॉलेज में अप्लाई करते हैं, कॉलेज में अगेन एप्लीकेशन आप अच्छी डालें, थोड़ा प्रिपेयर करें उस चीज़ के लिए। आप कॉलेज के एप्लीकेशन जब आप डालते हैं उसके बाद then you get the student visa. Visa आपके पास जैसे एडमिशन आ जाता है, वीज़ा के लिए अप्लाई करें और आप उसके बाद डेफिनेटली अब्रॉड जा सकते हैं।
और विदेश में पढ़ाई के लिए एजुकेशन लोन भी सस्ता मिलता है एज कंपेयर टू India, तो वो एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है।
हाँ, एजुकेशन लोन के बहुत डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं। आई थिंक एक प्राइवेट बॉडीज़ भी हैं, गवर्नमेंट बॉडीज़ भी हैं जो मिलती हैं। इनफैक्ट आजकल फॉरेन universities एक बहुत सस्ते रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन प्रोवाइड करती है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को।
ऑल राइट, तो मेरे ख्याल से काफ़ी हमने पॉजिटिव पॉइंट्स डिस्कस कर लिए आज के शो में कि किसी को फॉरेन एजुकेशन के लिए क्यों जाना चाहिए। Thank you so much Shirish Gupta हमारे साथ Money Guru के आज के इस एपिसोड में जुड़ने के लिए।
Thank you.
तो आज के हमारे स्पेशल एपिसोड में बस इतना ही। अगली बार फिर से मुलाकात होगी एक और इंटरेस्टिंग एपिसोड के साथ Money Guru के। लेकिन जाने से पहले हम आपको दिखा देते हैं आज का गुरु मंत्र।